Welcome to my channel. तो आज हम लोग नोट करेंगे Long Answer Type Questions और ये अपना होगा Chapter 5 Friction। और इसके पहले के जो वीडियोज़ हैं उसका लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ से आप चेकआउट कर सकते हैं। तो हमारे पास फर्स्ट क्वेश्चन आता है, यहाँ पे देखिए कहता है define force of friction, list the factors affecting the force of friction, explain with examples. तो आइए हम यहाँ पे इसका आंसर नोट करेंगे। हमारा आंसर होगा, पहले हम यहाँ पे नोट करेंगे definition of force of friction का। इसमें हम लोग यहाँ पे लिखेंगे the force acting between the two surfaces in contact is called force of friction. वैसा फोर्स जो दो ऑब्जेक्ट के कॉन्टैक्ट सरफेस के बीच में लग रहा होता है उसको हम यहाँ पे क्या कहते हैं, फोर्स ऑफ Friction कहते हैं। अब कौन-कौन से फैक्टर्स हैं जो हमारे यहाँ पे फोर्स ऑफ Friction को अफेक्ट करते हैं, तो इसमें हमारा यहाँ पे आंसर होगा nature of two surfaces in contact. वो सरफेस जो आपस में कांटेक्ट में उसका नेचर क्या है उसके ऊपर डिपेंड करेगा। और दूसरा force pressing the two surfaces together, दोनों ही सरफेस को कितने तेज़ी से यहाँ पे प्रेस किया जाता है उसके ऊपर हमारा ये डिपेंड करता है। नेक्स्ट हमारा यहाँ पे एग्जाम्पल्स, तो हम एग्जाम्पल्स में लिखेंगे it is difficult to walk on a muddy road due to less friction. जब Friction कम होता है तो हम लोग को यहाँ पे वॉक करने में प्रॉब्लम होती है, डिफ़िकल्टीज हम लोग को महसूस होती है। दूसरा it is easy to slide lighter box compare to a heavier box. जो बॉक्स हल्का होता है उसको स्लाइड करना आसान होता है। इसके पीछे रीज़न क्या है, क्योंकि जो बॉक्स हल्का है वहाँ पे लेस Friction लग रहा होगा और जो बॉक्स हमारा हैवी होता है वहाँ पे हमारा क्या होता है ना, ज़्यादा फोर्स ऑफ Friction लग रहा होता है। तो ये हमारा आंसर यहाँ पे कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट हम लोग क्वेश्चन नंबर सेकंड की ओर जाएंगे। अब यहाँ पे हमारे पास जो क्वेश्चन नंबर सेकंड आता है इसमें क्या कहता है, एक एक्टिविटी बेस्ड क्वेश्चन है। इसमें कहता है a ball is allowed to roll down an inclined wooden plane from a given height. एक हाइट से यहाँ पे बॉल को ना नीचे स्लाइड किया जा रहा है, आप देख सकते हैं। अब यहाँ पे क्या हो रहा है, आ, ये नीचे बॉल हमारा स्लाइड करेगा तो ये आगे की ओर यहाँ पे जाएगा, इधर भी आगे जाएगा। हर एक केस है, यहाँ पे केस ए लिया गया है, केस बी लिया गया है, केस सी लिया गया है। तो अभी यहाँ पे आपको देखना है कि केस जो हमारा फर्स्ट है इसमें क्या है, यहाँ पे न्यूज़पेपर से, और जो दूसरा केस हमारा यहाँ पे बी है इसमें यहाँ पे क्या है हमारा, तो ये है वुडन क्लॉथ है, वुलन क्लॉथ है। और लास्ट में हमारा केस सी है, इसमें क्या है ना, प्लेन ग्लास शीट लगा हुआ है। तो अलग-अलग केस हमारे पास यहाँ पे हैं। अब नेक्स्ट हम लोग यहाँ पे रीड आउट करते हैं at the foot of the inclined plane it moves on a horizontal surfaces differently covered one by one as shown in the following figures. यानी यहाँ पे जो सरफेस है ना, इस पे अलग अलग चीज़ें रखी हुई है। फर्स्ट केस में हमने बताया कि न्यूज़पेपर है, सेकंड केस में हमारा वुलन क्लॉथ है, थर्ड केस में हमारा क्या है ना ग्लास शीट रखा हुआ है। अब यहाँ क्वेश्चन हमारे पास नीचे है, कहता है in which case is the ball likely to move the longest distance, give reason for your answer. कौन सा केस में जो बॉल है वो लॉन्गेस्ट डिस्टेंस कवर करेगा और क्यों करेगा, उसके पीछे हम लोग यहाँ पे रीजन भी देने हैं। तो आइए हम इसका आंसर यहाँ पे कर लेंगे। हमारा आंसर क्या होगा, हम लोग लिखेंगे the ball is likely to move longest distance in case C. Case C में जो है ना बॉल ज़्यादा दूरी कवर करेगा। इसका रीज़न क्या होगा, लिखेंगे because because of the plane glass sheet is highly smooth as compare to a woollen cloth और न्यूज़पेपर। न्यूज़पेपर और वुलन क्लॉथ के कंपेयर में हमारा जो ग्लास शीट होगा वो ज़्यादा स्मूथ होता है, उसमें फ्रिक्शनल फोर्स कम लगेगा, इसलिए वहाँ पे ज़्यादा डिस्टेंस हमारा बॉल कवर करेगा। सो लिखेंगे so the glass sheet would offer the least amount of friction. ये जो ग्लास शीट है ये कम अमाउंट ऑफ Friction ऑफर करेगा, इस वजह से केस सी में जो है ना बॉल ज़्यादा डिस्टेंस को कवर करेगा। तो ये एक्टिविटी बेस्ड क्वेश्चन था, इसको हमने देख लिया। अब हमारे पास आता है क्वेश्चन नंबर थर्ड, और यहाँ पे हम लोगों से कहा गया है explain why sliding friction is slightly less than static friction. जो स्लाइडिंग Friction होता है उसका वैल्यू कम होता है as compare to static friction. इसके पीछे हम लोग क्या यहाँ पे रीजन देंगे। तो चलिए हम आंसर यहाँ पे नोट करते हैं। हम लोग यहाँ पे नोट करेंगे there is no interlocking between irregularities that is ups and downs of the two surfaces when one object slides over others. जब कोई ऑब्जेक्ट दूसरे ऑब्जेक्ट के ऊपर स्लाइड करता है ना, उस कंडीशन में क्या होता है, जो उसके सरफेसेस में अप्स एंड डाउन्स होते हैं यानी इरेगुलरिटीज जो हुआ करता है उसके बीच में इंटरलॉकिंग नहीं होता है। ओके, वो सिंपली स्लाइड करता है, इसको कम समय मिलता है इंटरलॉकिंग के लिए। लेकिन जब यहाँ पे कोई ऑब्जेक्ट रेस्ट में होता है उस केस में क्या होता है, वहाँ पे इंटरलॉकिंग हुआ करता है। But in case of rest there is interlocking between irregularities of two surfaces, so sliding friction is slightly less than static friction. अब यहाँ पे देखिए स्टैटिक Friction में कब लगता है, जब वो ऑब्जेक्ट रेस्ट में होता है। अब रेस्ट में होता है तो उसके सरफेस के बीच इंटरलॉकिंग होता है। इंटरलॉकिंग होने की वजह से वहाँ पे ज़्यादा फोर्स हम लोग को लगाना पड़ेगा उसको मूव करने के लिए। बट जब ऑब्जेक्ट स्लाइड कर रहा होता है तो इंटरलॉकिंग नहीं होता है, और इंटरलॉकिंग नहीं होने की वजह से उसको कम फोर्स हमको लगाना पड़ता है मूवमेंट में कंटिन्यू रखने के लिए, इसीलिए स्लाइडिंग Friction का वैल्यू कम होता है as compare to static friction. ये हमारा आंसर हो गया। हम यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर की ओर मूव करते हैं। कहता है give reason for the following. हमारे पास यहाँ पे जो क्वेश्चन है इसका रीजन देना है। पहला कहता है we tend to slip when we step on a banana peel. अगर हम लोग यहाँ पे वॉक करना चाहें, बनाना पील के ऊपर अगर मूव करना चाहें तो हम लोग को क्या होगा ना, स्लिपरीनेस महसूस होगा, हम लोग स्लिप कर जाएंगे। इसके पीछे क्या रीज़न है, हम लोग क्यों स्लिप कर जाते हैं जब बनाना पील के ऊपर वॉक करते हैं? इसका रीज़न सिंपल है, यहाँ पे फ्रिक्शनल फोर्स कम हुआ करता है। हम लोग लिखेंगे we tends to slip when we step on a banana peel because there is less friction between banana peel and earth. जो अर्थ है और जो बनाना पील है उसके बीच में फ्रिक्शनल फोर्स कम होता है और कम फ्रिक्शनल फोर्स होने की वजह से हम लोग क्या करते हैं, स्लिप कर जाते हैं जब हम लोग वॉकिंग करते हैं। बी नंबर क्वेश्चन कहता है it is easier to push a lighter box than a similar heavy box on the same floor. अब देखिए जो हैवी बॉक्स होगा उसको पुश करना ज़्यादा फोर्स लगाना पड़ेगा, लेकिन जो लाइटर होगा उसको पुश करने के लिए हमको कम फोर्स लगाना पड़ेगा। अब यहाँ पे हम लोग क्या देंगे एक्सप्लेनेशन, तो देखिए जितना ज़्यादा वेट होगा, जितना ज़्यादा वजन होगा, उतना ज़्यादा फ्रिक्शनल फोर्स होगा। तो यहाँ पे जो हैवियर बॉक्स है ना उसका वेट ज़्यादा है, इसलिए वहाँ पे फ्रिक्शनल फोर्स ज़्यादा होगा, क्योंकि फोर्स ऑफ प्रेसिंग वहाँ ज़्यादा लगेगा। हम लोग नोट करेंगे a lighter box has less amount of frictional force with ground as compare to the heavier box as there is more amount of force of pressing to the ground. जहाँ पे हमारा हैवियर बॉक्स है ना वो ज़्यादा फोर्स लगा रहा होता है ग्राउंड पे, ज़्यादा फोर्स लगा रहा होता है तो वहाँ पे ज़्यादा फ्रिक्शनल फोर्स हमारा होगा। So it is easier to push a lighter box than a heavier one. तो आप समझ गए कि जिसका वेट ज़्यादा होगा वो ज़्यादा फ्रिक्शनल फोर्स ऑफर करेगा और जिसका वेट कम होगा वो कम फ्रिक्शनल फोर्स को ऑफर करता है। ये हो गया हमारा क्लियर। नेक्स्ट हमारे पास सी नंबर है और यहाँ पे कहता है the force needed to start a car is somewhat greater than the force needed to keep it moving with uniform speed. देखिए हमारा कार जो है ना अगर रेस्ट में है, अगर उसको हम स्टार्ट करना चाहते हैं, मोशन में लाना चाहते हैं तो हमको ज़्यादा फोर्स लगाना पड़ेगा। लेकिन जब वही कार हमारा मोशन में आ गया है तो उसको कंटिन्यू रखने के लिए हमको कम फोर्स लगाना पड़ेगा। ऐसा क्यों? तो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे जब रेस्ट में रहता है, at rest there is static friction and when car starts moving there is sliding friction. जब अभी कार रेस्ट में है तो वहाँ पे स्टैटिक Friction लग रहा होता है, लेकिन जैसे ही कार हमारा स्लाइड करना शुरू होता है वहाँ पे स्लाइडिंग Friction लगना स्टार्ट हो जाता है। अब हम लोग जानते हैं कि स्टैटिक Friction जो है वो ज़्यादा होता है और स-, और स्लाइडिंग Friction क्या होता है हमारा कम होता है। तो चूँकि स्लाइडिंग Friction का वैल्यू कम होता है तो जब मोशन में है कार तो वहाँ पे स्लाइडिंग Friction लग रहा है, इसलिए उसको मोशन में कंटिन्यू रखने के लिए हमको कम फोर्स लगाना पड़ेगा। Therefore greater force is needed to start a car than keeping it in motion. तो मोशन में रखने के लिए हमको कम फोर्स लगाना पड़ेगा, जबकि स्टार्ट करने के लिए हमको थोड़ा सा ज़्यादा फोर्स लगाना पड़ेगा। रीज़न है कि वहाँ पे स्टैटिक Friction है रेस्ट में और जब मोशन में आ गया तो स्लाइडिंग Friction काम कर रहा है। डी नंबर क्वेश्चन हम यहाँ पे देखेंगे और उसका हम लोग आंसर करेंगे। ये कहता है a sportsman use shoes fitted with spikes. जो स्पोर्ट्समैन होते हैं उसका स्पेशल शूज होता है, उसमें स्पाइक्स लगे हुए होते हैं। इसके पीछे क्या रीज़न है? लिखेंगे sportsman use shoes fitted with spikes because it provide more frictional force. ये ज़्यादा फ्रिक्शनल फोर्स देता है। It helps a sportsman to get better grip while running. जब स्पोर्ट्समैन दौड़ रहा होता है तो उसको अच्छा ग्रिप मिलता है ग्राउंड के साथ, और इसलिए वो इस तरह का शूज़ पहनता है जिसमें से स्पाइक्स लगे हुए हों। राइट। ई नंबर हमारे पास है, कहता है ball bearings are used in machines. जो मशीन्स होते हैं उसके मूविंग पार्ट्स में हम लोग बॉल बेयरिंग यूज़ करते हैं। अब इसके पीछे हम यहाँ पे क्या रीज़न देंगे, हम लोग यहाँ पे आंसर करेंगे जो बॉल बेयरिंग होता है ना वो Friction को कम कर देता है। Friction कम कर देगा तो इससे क्या होगा, आसानी से वो हमारा मूव करेगा। लिखेंगे ball bearings are used in machines to reduce friction. Friction को कम करने के लिए यूज करते हैं। Because it changes sliding friction into rolling friction. जो स्लाइडिंग Friction है उसको ये किस में कन्वर्ट कर देता है, रोलिंग Friction में कन्वर्ट कर देता है, और रोलिंग Friction का वैल्यू सबसे कम होता है। अब यहाँ पे रोलिंग Friction का वैल्यू कम होने की वजह से हमारा क्या है ना, जो मूविंग पार्ट्स है वो आसानी से स्मूथली रन करता है। बस इतना हमारा आंसर यहाँ पे सफिशिएंट है। और एफ नंबर पे कहता है tyres of the vehicles need to be change regularly. जो व्हीकल्स होते हैं उसके जो टायर्स होते हैं उसको हम लोग रेगुलर बेसिस पे चेंज करना पड़ता है। इसके पीछे क्या हम लोग यहाँ पे एक्सप्लेनेशन देंगे, हम लोग यहाँ पे आंसर लिखेंगे tyres of vehicles have grooved surfaces which provide better grip with ground. जो हमारे व्हीकल्स होते हैं उसमें जो टायर्स लगे हुए होते हैं ना उसमें ग्रूव्ड होता है, यानी कि उसमें से बना हुआ होता है लाइनिंग जो अच्छा ग्रिप दिया करता है। अब ये जो हमारा ग्रूव्ड सरफेस होता है, जब टायर्स बहुत दिन चलता है तो उसमें क्या होता है ना, ये ग्रूव्ड सरफेस प्लेन हो जाते हैं। This surface becomes smooth after some time due to friction. Friction के वजह से वो जो सरफेस है वो क्या होता है ना, वो सरफेस आपका स्मूथ हो जाता है। स्मूथ हो जाता है मतलब जो ग्रूव्ड सरफेस है उसमें अब ग्रिप्स नहीं रह जाता है। तो जब ग्रिप्स नहीं बनेगा तो उसको उस पर चलना मुश्किल पड़ता है। So tyres need to be changed regularly, इसलिए हम लोग को टायर्स को क्या करते हैं, रेगुलरली बेसिस पे चेंज करेंगे। जी नंबर हमारे पास क्वेश्चन है और यहाँ पे कहा गया है machines parts are regular frequently oiled और ग्रीस्ड। जो मशीन्स के पार्ट्स होते हैं उसमें जो मूविंग पार्ट्स होते हैं, मूविंग पार्ट्स में हम लोग क्या करते हैं ना, ग्रीस लगाते हैं या तो फिर ऑयल लगाते हैं। ऐसा क्यों करते हैं, यहाँ पर भी हम लोग Friction को कम करने के लिए ऐसा कर रहे होते हैं। Machines parts are frequently oiled और greased because it reduces friction and prevents wear and tear of machines parts. जो मशीन्स के पार्ट्स होते हैं जो मूव करते रहते हैं, वहाँ पे हम लोग Friction फोर्स को कम करने के लिए ग्रीस लगा देते हैं। ऐसा करने से क्या होगा, वो जल्दी हमारा ख़राब नहीं होगा और वो लंबे समय तक हमारा चलता रहेगा। तो एक तो हमारा ये हो गया कि ग्रीस और ऑयल लगाने से क्या होता है ना, Friction का वैल्यू कम हो जाता है और वो आसानी से मूव भी करेगा और लंबे समय तक वो चलेगा भी। हम लोग यहाँ पे देखेंगे नेक्स्ट जो हमारे पास क्वेश्चन आता है, ये हमारा यहाँ पे एच नंबर है। यहाँ पे क्या कहता है, sports cars, aeroplanes and boats are design to have a streamlined shapes. इसका शेप कुछ स्पेशल होता है जिसको हम लोग क्या कहते हैं, स्ट्रीमलाइन शेप कहते हैं। अब इसको स्ट्रीमलाइन शेप क्यों देते हैं, तो इसका हम लोग रीज़न यहाँ पे लिखेंगे। Streamline shapes reduces air resistance and helps the object to acquire a faster speed. देखिए स्ट्रीमलाइन शेप जो होता है ना, वो क्या करता है, एयर का जो रेजिस्टेंस है, आप उसको कह सकते हैं फ्लूइड Friction. तो फ्लूइड Friction को कम करता है और जब फ्लूइड Friction कम हो जाएगा यानी एयर रेजिस्टेंस, तो जो ऑब्जेक्ट है वो फास्ट मूव करेगा। तो फास्टर स्पीड देने के लिए ना हम लोग यहाँ पे क्या करते हैं, जो ऑब्जेक्ट्स होते हैं उसको हम लोग स्ट्रीमलाइन शेप यहाँ पे दे रहे होते हैं। बस इतना हमारा यहाँ पे कंप्लीट आंसर हो गया। जे आई नंबर और फिर हम लोग जे नंबर यहाँ पे करेंगे। कहता है मेटल चेन्स आर रैप्ड। देखिए जो मेटल के चेन होते हैं ना, उसको हम लोग रैप कर देते हैं कहाँ पे, टायर पे, जब हम लोग आइसी रोड पे चल रहे होते हैं। वैसा रोड जहाँ पे आइस ज़्यादा रहता है वहाँ पे अगर व्हीकल्स को चलाना है तो जो टायर्स है ना उसके चारों तरफ हम लोग क्या करते हैं, मेटल के चेन को घुमा के रख रख देते हैं, लपेट देते हैं, रैप देते हैं। ऐसा क्यों कर रहे होते हैं, ऐसा करने से क्या फ़ायदा होता है, तो यहाँ पे हम लोग Friction को इंक्रीज करने के लिए ऐसा करते हैं, metal chains are wrapped on tyres to increase friction because there is less there is less friction on icy road. जो बर्फीला रोड होता है ना, वहाँ पे फ्रिक्शनल फोर्स बहुत कम होता है, तो फ्रिक्शनल फोर्स कम होगा तो वहाँ पे वॉकिंग मुश्किल होगा, और इसलिए हम लोग क्या करेंगे ना, वहाँ पे जो टायर्स है, टायर्स के चारों तरफ हम लोग चेन को रैप कर देंगे। अब चेन को रैप कर देने से वो फ्रिक्शनल फोर्स को बढ़ा देगा, जो कि अच्छा ग्रिप वहाँ पे बनेगा। और नेक्स्ट हम यहाँ पे क्वेश्चन नंबर जे देखते हैं, उसका रीज़न लिखेंगे। कहा गया है rollers are used for transporting luggage. देखिए जो रोलर्स होते हैं ना, उसका हम लोग यूज़ करते हैं लगेज को ट्रांसपोर्ट करने के लिए। अब ऐसा हम लोग क्यों करेंगे, तो यहाँ देखिए जो रोलर्स हुआ करता है वो हमारा रिड्यूस करता है फ्रिक्शनल फोर्स को। Rollers are used for transporting luggage because it converts sliding friction into rolling friction, therefore less amount of force is required for transporting luggage. अब जो लगेज हैं उसको एक जगह से दूसरे जगह ले जाने में हमको कम फोर्स लगाना पड़ेगा। ओके, कम फोर्स लगाना पड़ेगा, क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो स्लाइडिंग Friction है उसको ये रोलिंग Friction में कन्वर्ट कर देता है हमारा रोलर्स, वो रोल कर रहा होता है। इसलिए जब Friction का वैल्यू कम हो गया तो हमको कम फोर्स भी अप्लाई करना पड़ेगा और आसानी से लगेज को एक जगह से दूसरे जगह हम लोग लेके जा सकते हैं। लास्ट हम लोग यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फिफ्थ देखेंगे। अब यहाँ पे हमारे पास क्वेश्चन नंबर फिफ्थ में क्या कहता है ये हम लोग समझ लेंगे। कहता है state and explain with examples how friction can help, help the cause of motion in certain situations. अब देखिए कुछ कुछ ऐसे सिचुएशंस होते हैं जहाँ Friction ज़रूरी होता है, बिना Friction का हमारा वहाँ पे मोशन संभव नहीं है, जो मोशन है उसको हम कंप्लीट नहीं कर पाएंगे। अब इस तरह के कुछ एग्जाम्पल्स को हम यहाँ पे देंगे, तो आइए हम यहाँ पे आंसर करेंगे। हम लोग लिखेंगे friction is necessary for motion in certain situations. For examples we can not write on smooth surface. जो ऑयल्ड पेज होता है, अगर पेज में ऑयल लग गया है तो फिर उस पेज में लिखना मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि वहाँ पे Friction का वैल्यू कम हो जाता है, as there is less friction, less friction की वजह से। इसी तरह से हम लोग डिफ़िकल्टी महसूस करते हैं जब मडी सरफेस पे वॉक करते हैं। Similarly we find difficulty while walking on muddy surface. इसका रीज़न क्या है कि मडी सरफेस पे हमारा कम फ्रिक्शनल फोर्स हुआ करता है, तो इससे हमारा क्लियर हो जाता है कि Friction ज़रूरी है, कुछ कुछ ऐसे मोशंस हैं वहाँ पर। और यहाँ पे हम लोग कंप्लीट कर लेते हैं long answer type question chapter 5 friction. So thanks for watching, have a glorious day ahead. Like this video, share with others and do subscribe my YouTube channel.